चलिए आज की कक्षा शुरू करते हैं।
प्रणाम सर।
योग नेट JRF से संबंधित प्रणाम। योग नेट JRF से संबंधित कक्षा का अनावरण। आज का जो मूल विषय है वो हमने पहले जो भी सिलेबस कंप्लीट किया है ऑलमोस्ट उसमें से प्रथम जो यूनिट है उसका अधिकतर सिलेबस कंप्लीट हो गया। आज जिस सिलेबस की हम लोग बात करेंगे वो सिलेबस है बेसिकली पुरुषार्थ चातुष्य से संबंधित। आपकी हेडिंग होनी चाहिए पुरुषार्थ चातुष्टय। लेकिन इसके पहले कुछ बातें मैं आपको बताऊं। आगे हम लोगों को घेरंड संहिता और हठयोग प्रदीपिका पढ़ना है। तो चार अध्याय आपके हठयोग प्रदीपिका के और सात घेरंड संहिता के। तीन सौ इक्यावन, तीन सौ पंद्रह, बीस महत्वपूर्ण सूत्र हैं, है ना। तो तीन सौ अगर राउंड फिगर में आप मानिए घेरंड संहिता में, तो तीन सौ सूत्रों को पढ़ने में हमें ज्यादा ज्यादा तीन से चार दिन का समय लगेगा। तो कोशिश ये कीजिए कि हठयोग प्रदीपिका से संबंधित प्रश्नों को हम लोग और घेरंड संहिता से संबंधित प्रश्नों को जितनी जल्दी कवर अप कर लें उतना ही हमारे लिए बेटर है भविष्य के लिए, क्योंकि आगे हमारे पास जो भी समय मिलेगा उसमें हम लोग कुछ और विशेष कार्य कर लेंगे। ठीक है, आज मैं चाहता हूं कि कुछ सवाल आप लोग लिख लें और उन प्रश्नों को थोड़ा सा अपने मन से उत्तरित कीजिए। ठीक है, या अगर आप कहें तो कल एक टेस्ट का अनावरण कर लिया जाए, एक मॉक टेस्ट हो जाए, है ना। सौ प्रश्न हम लोग सॉल्व करते हैं। कल गीता से संबंधित सौ प्रश्नों की श्रृंखला शुरू कर ली जाएगी। ठीक है, चलिए।
जब आप अपने टूर पे जाएंगे तो क्वेश्चन आंसर तब हम लोग कर लेंगे, अभी स्टडी कर लेंगे।
और हाँ, अभी स्टडी ही करेंगे, अभी क्वेश्चन आंसर नहीं करेंगे, स्टडी करेंगे। और क्वेश्चन आंसर के लिए हम लोग कल का समय निर्धारित अभी मैं ग्रुप में कर दूंगा कि क्या बजे आना है। ठीक है, और उसके बाद फिर अपनी मतलब जब भी हमें समय मिलेगा तो हम लोग वो टेस्ट कर ले लेंगे। मेरे पास बेसिकली इस समय पाँच सौ क्वेश्चंस तैयार हैं, यानी फाइव हंड्रेड क्वेश्चंस मैं रेडी हूँ लेके। तो मैं चाहता हूँ कि पाँच सौ प्रश्नों में से, क्योंकि जितनी जल्दी मेरा डेटा खत्म होता है ना तो मुझे भूख बढ़ती है फिर नए क्वेश्चन बनाने की, समझ रहे हो? जैसे खाना वियतनाम में जब मैं हूँ यहाँ पे तो एक टाइम खाना बना दिया तो उसको दो तीन दो बारी में ख़त्म कर दीजिए, क्योंकि फिर ख़त्म हो जाएगा तो फिर भूख बढ़ेगी। तो अभी तक मैंने कोशिश की है कि आप लोगों को तीन बार टेस्ट करा के दो सौ, दो सौ और सौ और फिर सौ मौके, लगभग पाँच सौ प्रश्न तो मैं ऑलरेडी करा चुका हूँ। अब पाँच सौ क्वेश्चन देखिए, मैं ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपको पाँच हज़ार क्वेश्चन बता दिया ना तो पाँच हज़ार क्वेश्चन में से पचास क्वेश्चन आना हंड्रेड परसेंट तय है, ये बात याद रखिएगा। तो अगर पचास क्वेश्चन भी आ जाता है तो नेट तो आप पास हो ही जाएंगे, है कि नहीं। दस क्वेश्चन तो अपने मन से मारोगे ही, इतना पढ़ रहे हो तो पचास तो क्वेश्चन मैं दे ही रहा हूँ। ठीक है, चलिए।
पुरुषार्थ चातुष्टय, इसका क्या मतलब होता है? पुरुषार्थ जो है वो बड़ा महत्वपूर्ण शब्द है। इसको ऐसा देखने में लगता है पुरुषों से संबंधित है। पुरुष और महिला ये आपस में विरोधाभासी शब्द है ही नहीं। गजब की बात देखिए, ये आ, मतलब जैसे कहा जाए कि अंधकार है और अंधकार के बाद लंबाई है, अंधकार और लंबाई को जैसे आपस में मिलाया जाए उस प्रकार से पुरुष और महिला का संबंध जो है हिंदी के अनुसार अगर देखा जाए मेरे हिसाब से लगता है, क्योंकि पुरुष शब्द जो है वो परम परमात्मा के लिए हमेशा से यूज किया जाता रहा है। पुरुष और प्रकृति का मिलन है। सांख्य योग कहता है ना पच्चीस तत्वों के अनुसार पुरुष और प्रकृति, उसमें महिला शब्द का विशेष कहीं सुनियोजन नहीं है। और गजब की बात है कि महिला शब्द का प्रयोग ही नहीं है भारतीय शास्त्रों में। आप किसी भी शास्त्र को उठाइए उसमें महिला शब्द बहुत यदा कदा, मुझे तो लगता है अभी तक मैंने जितने भी शास्त्र पढ़े मैंने कहीं महिला नहीं देखा। हर जगह या तो शक्ति देखी है, शक्ति के तौर पे उपयोग किया जाता रहा, महिला के तौर पे नाम पता नहीं है महिला शब्द कहाँ से आया। हो सकता है कि मेरा ज्ञान इस मामले में थोड़ा सा कम हो, लेकिन मैंने कभी नहीं देखा कि महिला का नाम कहीं आ रहा हो किसी ग्रंथों में। अगर आप लोग के आता हो तो बताइएगा। शक्ति शब्द तो आता है, हर जगह शक्ति शब्द आता है, महिला शब्द कहीं नहीं। तो वैसे पुरुषार्थ चातुष्ट जो है वो पुरुषार्थ चार विषय वस्तुओं से मिलकर बनने वाला शब्द है, पुरुषार्थ चातुष्टय। पुरुषार्थ शब्द जो है वो पुरुष और अर्थ, इन दो शब्दों का एब्रीवेशन है। यानी दो शब्दों का अगर दो शब्दों का संधि किया जाए तो पुरुष और अर्थ मिलके पुरुषार्थ बन जाता है। ठीक है, पुरुष का क्या अभिप्राय है? पुरुष का अभिप्राय है जीवात्मा, जीव की आत्मा, जो वह आत्मा जो परमात्मा से निकली पड़ी है। ठीक है, वह आत्मा जो परमात्मा से निकली पड़ी है। पुरुष का तात्पर्य होता है, लिखिए परिभाषा के लिखिए, पूरी शरीरे सेते इति पुरुषः। पुरुष की परिभाषा क्या है? पूरी शरीरे शेते, बड़ा स शेते इति पुरुषः, पूरी शरीरे शेते इति पुरुषः। इसका मतलब होता है कि जीव की जो आत्मा है उसका कोई फिक्स उद्देश्य है, जीव की जो आत्मा है उसका कोई फिक्स उद्देश्य है, लिहाजा वो परम आत्मा से बाहर निकली पड़ी है। ठीक है, ये इसका शाब्दिक अर्थ हो गया। अब जीवात्मा का उद्देश्य क्या होना चाहिए, जीवात्मा का लक्ष्य क्या होना चाहिए? उसका लक्ष्य अगर भाई परमात्मा से ही सम्मिलित होना होता तो वो निकलती ही क्यों? समझ रहे हैं आप? जैसे मानिए अगर यहाँ से इंडिया से या नासा से या अपने यहाँ से इंडिया से अगर कोई स्पेस क्राफ्ट बाहर निकलता है तो उसका उद्देश्य क्या होता है? मंगलयान निकल रहा है, गगनयान निकल रहा है, चंद्रयान निकल रहा है, तो इसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य इसका साफ है, स्वच्छ, कि ये जाए और फर्दर स्टडीज करके वापस आ जाए। यही ना, यही तो उद्देश्य है। वैसे ही अगर अगर कॉमन सेंस से देखा जाए तो परमात्मा से बाहर जीवात्मा के निकलने का प्रयोजन ही क्या था?
कोई इसका उद्देश्य होना चाहिए और वही उद्देश्य प्राप्त करने के लिए जीवात्मा निकलती है और एक लंबे चक्र से होके तमाम ज्ञान का अर्जन करके वापस परमात्मा सत्ता में प्रवेश कर जाती। ठीक है, ये उद्देश्य होता है जीवात्मा का। अब ये जो ये तमाम तरीके का ज्ञान है ना, इसमें बहुत सारी चीजें सम्मिलित हैं जो वाया समाधि होते हुए, जैसे एक स्टेशन होता है, अगर आपको देहरादून जाना है तो वाया हरिद्वार होते हुए जाना पड़ेगा। तो हरिद्वार जो है, हरिद्वार पहुँचने के कई सारे मार्ग हो सकते हैं। हो सकता है आप सहारनपुर होके आ जाएँ, हो सकता है आप मुरादाबाद होके आ जाएँ। मुरादाबाद पहुँचने के लिए भी हो सकता है आप लखनऊ होके आए, हो सकता है दिल्ली पहुँच के आए। वैसे ही समाधि का सिस्टम है, यानी ईश्वर देहरादून मान लीजिए तो ईश्वर तक पहुँचने के लिए आपको अलग अलग रास्तों से होके पहुँचना पड़ेगा, जो समाधि का मार्ग है। उनमें से एक है ये चातुष्टय। चातुष्टय का क्या मतलब होता है? चार चीजें, चार विषय वस्तु, चार विषय वस्तु। ठीक है, क्या है लिखिए, धर्मार्थ काम मोक्ष, धर्मार्थ काम मोक्षम पुरुषार्थ चातुष्टयम। यही पुरुषार्थ का चातुष्टय है। बहुत सिंपल है, बहुत ज्यादा इसमें जोर नहीं लगाना है। पुरुषार्थ चातुष्टयम, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, यही है पुरुषार्थ चातुष्टय। धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। इसी पुरुषार्थ चातुष्टय का दूसरा नाम जो है, कई वैज्ञानिक वैज्ञानिक और आध्यात्मवेत्ता जो है, इसको क्या कहते हैं? इसको वर्ग चातुष्टय कहते हैं। वर्ग चातुष्टय, वर्ग चातुष्टय। बेसिकली माना यह जाता है कि इन्हीं चारों पुरुषार्थों का अनुगमन करके, इनको फॉलो करते हुए आप लौकिक और परालौकिक सुख, समृद्धि और मोक्ष, इन सबका लालन पालन कर सकते हैं। ठीक है, यही वो चार मार्ग हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, जिनके माध्यम से आप अपने परालौकिक, लौकिक जितने भी समस्त सुख हैं उनका उनका भोग किया जा सकता है। बहरहाल अब बात करते हैं कि आखिर ये धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष है क्या चीज। ठीक है, क्योंकि धर्म जो है, धर्म पे इतनी टिप्पणियाँ हैं आजकल। अभी कल टीवी में जी न्यूज वाले दिखा रहे थे कि क्या हिंदू धर्म ग्रंथों का फिर से अवलोकन होना चाहिए, क्या उनकी व्याख्या फिर से नहीं की जानी चाहिए, क्या ये समय सही नहीं आ गया है कि अब व्याख्या की जानी चाहिए। तो ये बेवकूफों जैसी बात करते हैं सब कि क्या कहते हैं, अब व्याख्या करो और फिर से व्याख्या करो। करेगा कौन? मुद्दा ये है, क्या आपके पास व्यास जैसा कोई ऋषि है इस समय पृथ्वी पे? सब बेवकूफ बनाने वाले बैठे पड़े हैं सब जितने भी हैं। तो वही बात है, धर्म पे एक बड़ी अच्छी किताब है पीवी काणे की। पीवी काणे एक राइटर हुए हैं महाराष्ट्र के, और धर्म पे उनकी जो किताब है पीवी काणे की, मुझे लगता है कि उससे फेमस कोई किताब अभी एट प्रेजेंट जो है वो है नहीं। बेसिकली उनकी किताब का नाम है हिस्ट्री ऑफ धर्मशास्त्र। अगर उनकी किताब आप देखेंगे तो हिस्ट्री ऑफ धर्मशास्त्र है। इनका नाम था पीवी काणे पांडुरंगन वामन काणे की क्या कर कैसे कुछ नाम था इनका। ठीक है। बहुत ही famous book, one of the most famous. इसमें जितने भी ऐतरेय ब्राह्मण, तैतरीय ब्राह्मण, बृहदारण्यक, छांदोग्य, ऐतरेय, तैतरेय, एक्स वाई जेड, सब का सब इस किताब में उद्घृत है और मॉडर्न फॉर्मेट में है। और अच्छी चीज़ ये है कि जिसको समझना है अंग्रेजी से, जिसको बहुत प्रेम है, वो अंग्रेजी में इस किताब को प्राप्त कर सकता है। मुझे लगता है कि इनके काणे के द्वारा लिखी हुई पुस्तक से बेहतरीन कोई पुस्तक आज के समय में देखने को नहीं मिलती है, जो काफी विशद, मोटी और बड़ी। तो धर्म से संबंधित वहां पे बहुत अच्छा डिस्क्रिप्शन देखने को मिल जाता है। अब धर्म की परिभाषा क्या होती है तो लिखिए, धारणाध्व, धारणाध, धारणा और द के नीचे ध, धारणाध धर्म मित्याहु, धर्म मित्याहु, धारणार्थ धर्म मित्याहु, धर्मो धार्यते प्रजा, धर्मो धार्यते प्रजा, यह यह स्यात् धारणा संयुक्तम, यह स्यात् धारणा संयुक्तम सधर्म इति निश्चयः, सधर्म इति निश्चयः। माने धर, इसका मतलब ये हुआ कि जो जीवन में धारण किया जाता हो ना, जो भी विषय वस्तु जीवन में धारित की जाए वही धर्म है। जो जिससे जीवन चलता हो या जीवन जिससे धारित होता हो, जिससे प्राप्त होता हो, जिस विषय वस्तु से जीवन की तमाम लीलाएं पूर्ण होती हो। अब इस धारण का क्या अर्थ होता है? धारण करने का अर्थ होता है कि रक्षक, रक्षक के तौर पे, पोषण के तौर पे जिस भी विषय वस्तु से जीवन का रक्षण, पोषण, अनुनयन, अनुगमन इत्यादि होता है, that is called धर्म, धारणा धर्म। ठीक है, धर्म को धारित करना। अब एक शेर है तो शेर का काम है, वो बेचारा खाएगा, किसी को मारेगा तभी खाएगा, तो उसके लिए वो धर्म है। लेकिन अगर आप काम चला सकते हैं पेड़ पौधों से, तो आप अगर से कुछ मार के खा जाएंगे बकरी वकरी, तो फिर आपके लिए बात बेकार है, वो आपका धर्म नहीं है। लिहाजा धर्म का मतलब वो जो जीवन का पोषण करता।
ठीक है, इथोपिया वगैरह देशों में तो आज भी कच्चा मांस खाया जाता है। मतलब ऐसा नहीं कि उसको बहुत उसको प्रोसेस करते हो, उबालते उबालते हो, ऐसा नहीं है। उनको बड़ा आनंद आता है कि वो काट के कच्चा ही खाए। अभी भी स्टिल आज के डेट की मैं बात कर रहा हूँ। तो अफ्रीकन कंटेंट में ऐसा बहुत है, ठीक है। यहाँ पे भी वियतनाम में जहाँ मैं हूँ, यहाँ पे भी लोगों को बस उसको ग्रिल करके खाने की बड़ी आदत है। और दुबई में ऐसा देखने को मिला है कि वो लोग सिर्फ मतलब जिंदे जीवों की खाल उतार देते हैं, तो उसके बाद फिर उसे पकाते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि आदमी जब नकारात्मक होता है तो इस तरीके की, लेकिन अब इससे यदि आप अपना जीवन चला चला रहे हैं तो ये धारण करने वाली विषय वस्तु नहीं है। That is called न धारणा, है ना। इससे आपका जीवन नहीं चल रहा है, आप जीवन अन्य माध्यमों से चला सकते हैं। धर्म वो है, धर्म के विषय में इतनी लंबी लंबी व्याख्याएं हैं और इतने सारे के सारे धर्माधिकारी हैं। धर्म का मतलब ये कभी नहीं होता है कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई आपस में सब भाई भाई, ये सब कुछ नहीं है। धर्म का मतलब होता है हर वक्त व्यक्ति, जो भी व्यक्ति है उसके प्रेजेंट सिनेरियो में जो जिस भी कारण से, जिस भी रिश्ते, जिस भी सा, सामाजिक दायित्व का वो निर्वहन कर रहा है, क्या वो उसका पूर्णतया निर्वहन कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। जैसे एक राजा है तो वो सिर्फ राजा है, क्योंकि बाकी रिश्तों से ऊपर राजा का पद होता है। राजा के लिए बहुत सारे नियम बनाए गए हैं कि ये होना चाहिए, राजा का ये धर्म होता है, एक ग्वाले का, एक दूध वाले का ये धर्म होता है और एक मंत्री का ये धर्म होता है। आप महाभारत में देखिए तो एक व्यक्ति बहुत धर्म से बंधा रहता था, जानते हैं कौन? महाभारत में एक व्यक्ति हमेशा धर्म धर्म का त्याग नहीं किया किसी भी विषय वस्तु में, कौन बताएगा?
भीष्म पितामह।
No sir Yudhishthir.
Yudhishthir sir.
Yudhishthir sir Yudhishthir.
Yudhishthir को धर्मराज कहा जाता है, तो युधिष्ठिर बेसिकली धर्मराज कहे जाते थे, ठीक है। और कौरवों की सेना से, कौरवों की तरफ से कौन ऐसा था जिसका धर्म बड़ा जबरदस्त था?
Sir Karna.
हम्म?
Karna.
Pitamah Bhishma.
Bhishma Pitamah sir.
नहीं नहीं नहीं, भीष्म पितामह भी कई बार अपने वो उन भाई अपने भाइयों की शादी उनकी थी, उनके भाइयों की शादी थी तो उठा के ले आए थे ना शिखंडी उस समय अपने दूसरे रूप में थी तो।
Sir
Then Vidur sir.
sir Karna.
Vidur, Vidur, विदुर की किताब आप पढ़ेंगे, एक विदुर नीति करके,
Vidur. हाँ। विदुर नीति बहुत फेमस है ना सर?
बहुत, हाँ, विदुर नीति बड़ी शानदार किताब है, धर्म की जबरदस्त व्याख्या है और बड़ा मतलब बहुत बुद्धिमान, बहुत शालीन, बहुत धर्मावलंबी थे। इसके अलावा विदुर के अलावा एक और भी बालक था कौरवों में, सौ कौरव थे ना, सौ में से एक लड़का था इनका दुर्योधन के बाद दुशासन और दुशासन के बाद वाला भाई, यानी कि अंठानवेवा नंबर, ठीक है।
विकर्ण नाम था उसका, विकर्ण।
विकर्ण।
तो विकर्ण भी धर्मावलंबी माना जाता था। तो कहने का मतलब ये लोग धर्मावलंबी क्यों माने जाते थे? धर्मावलंबी इसलिए माने जाते थे भाई, अगर थोड़ा भी धर्म से पथ विचलित होते। अब एक चीज बताइए, धर्म के संदर्भ में व्याख्याओं में इतना सारा है। युधिष्ठिर जब धुत क्रीड़ा कर रहे थे, यानी कि जो जुआ खेल रहे थे, जिसको साधारण शब्दों में जुआ कहा जाता है, जुआ खेल रहे थे, तो क्या उनका पतिव्रत मतलब पति होने का धर्म पहले नहीं आता था कि वो राजा होने का धर्म दायित्व निभा रहे थे? वो चाहे होते तो हट सकते थे उस पूरे सिनेरियो को। आप यूट्यूब पे जाके महाभारत देखिएगा, आपको पता चलेगा वहां पे धर्म की जबरदस्त व्याख्या चल रही है। अर्जुन है, भीम है, नकुल, सहदेव, सब लोग धर्म की व्याख्या कर रहे हैं कि नहीं ये नहीं होना चाहिए, और वहां पे धर्मराज जो है वो अपने बातों को रखते हैं और हारते जाते, मतलब बहुत सारी वो होती है, व्यवस्था बिगड़ती है बावजूद इसके। इसके अलावा जब ये दिल्ली जो उस समय खांडव वन कहा जाता था, ये जो दिल्ली आजकल का इंद्रप्रस्थ बाद में पड़ा, खांडव वन उसके पहले था। तो खांडव वन का जब रक्षण हो रहा था तो खांडव वन के रक्षण के दौरान भी एक वाक्य आता है, वहां पे एक नाग था, तक्षक जिसको बोलते हैं। तो तक्षक और अर्जुन के मध्य जो युद्ध चल रहा था, वहां पे भी धर्मराज युधिष्ठिर ने अर्जुन के अगेंस्ट जाके विषय वस्तुओं को रखा था, और वहां पे फिर इंद्र ने वर्षा वगैरह की थी, इंद्र देवता आए थे तो फिर मामले को सेटल कराया था। कहने का मतलब ये है कि धर्म जो है वो प्रायोरिटी रही है। धर्म किसी विशेष, आजकल ये मीडिया का दिया हुआ शब्द है कि ये आप फला धर्म के हैं, फला धर्म के हैं। धर्म का मतलब सिर्फ एक होता है कि आपको आपके जो भी कृत कर्तव्य है उसका आप अनुपालन कैसे कर पा रहे हैं, और यही विषय वस्तु धर्म को धर्म बनाती है। अब इसके कितने भी प्रमाण आप ले लीजिए, हर व्यक्ति हर काल में धर्मावलंबी रहा है। श्री राम मर्यादा पुरुषोत्तम रहे हैं, वो धर्मावलंबी रहे हैं, वो धर्म का त्याग करने से हमेशा से बचते रहे हैं। और धर्म को कई बार अपना अपने सापेक्ष गढ़ के कुछ लोगों ने भी धारण किया है, जिसमें कृष्ण भी आते हैं। कृष्ण के अगर चरित्र को आप देखेंगे तो उनका चरित्र ऐसा है कि वो धर्म की व्याख्या अपने अनुरूप करते रहे हैं हमेशा, और उस धर्म को सत्य बनाया है उन्होंने। ऐसा था कि जब इस इनकी शादी होनी थी तो उन लड़की एक थी, उसको उसकी शादी उसको भगा दिया। बलराम जो थे, उनके जो बड़े भाई थे, दाऊ भैया जो थे कृष्ण के, उन्होंने बड़ा अपोज किया कि अरे हमारी बहन है, उसकी शादी करानी थी और तुमने भगा दिया उसको। बोले हाँ, क्योंकि उसके वहां पे भी धर्म की बड़ी अच्छी व्याख्या आती है। तो धर्म का मतलब ये है कि जो आप अपने, कुछ लोग कंडीशनिंग करके चलाते हैं, कुछ लोग अपने अनुरूप बनाते हैं, कुछ लोग ये है कि जो भी वास्तविकता है। तो तीन मार्ग देखने को मिलता है। मैं क्या बताना चाह रहा हूँ, एक ये है dharma that is defined by you, a dharma defined by society, and the third one is dharma defined by क्या कहते हैं, बाय लॉज, नियम कायदे कानून के द्वारा भी एक धर्म बनाया गया है। एक धर्म है जो समाज बनाता है, और एक धर्म आप स्वधर्म जिसको बोलते हैं, स्वधर्म। स्वधर्म में की गई हत्या भी पाप नहीं होती है। कई बार ऐसा होता है कि स्वधर्म के कारण से अगर आप स्वरक्षण में या स्वधर्म में जा रहे हैं तो उस समय आप, मतलब तीन रूल से धर्म का रक्षण होता है, तीन रास्ते हैं धर्म को समझने के।
ठीक है। अब कुछ लोग कहते हैं कि धर्म का मतलब होना चाहिए कि जिससे कल्याण हो मानव समाज का, जिससे उन्नति हो मानव समाज का। अपना कल्याण बाद का सेकेंडरी पार्ट होता है और उन्नति, समाज की उन्नति हो वो ज्यादा बेटर है, तो वो दूसरा मार्ग होता है। ठीक है। अब समाज की उन्नति और कल्याण कब होगी? जब आप अपने कल्याण को सेकेंडरी रखेंगे, प्रायोरिटी देंगे आप क्या कहते हैं, समाज को, सोसाइटी को। और समाज को तब आप प्रायोरिटी देंगे जब आप समाज से संबंधित हो। आज का समय थोड़ा सा अलग है। आज के समय में लोग खुद को प्रायोरिटी देते हैं। इकोनॉमिक्स इसी बेसिस पे चलती है, जिसको माइक्रो इकोनॉमिक्स बोला जाता है। माइक्रो इकोनॉमिक्स का काम क्या है कि स्वयं को योग्य बनाना। जब आप अपनी योग्यता बनाएंगे तो आपका कुटुंब योग्य बनेगा, और कुटुंब यानी परिवार आपका योग्य बनेगा तो धीरे धीरे आपका गांव, शहर, समाज, मोहल्ला, राज्य, देश उन्नत करता चलता चला जाएगा, है ना। तो ये जस्ट इसके अपोजिट आ जाती है धर्म के कॉन्सेप्ट के हिसाब से। तो धर्म को जितनी, धर्म की व्याख्या जितनी की जाएगी उतना ही ये बढ़ता चलता चला जाएगा। धर्म का एक स्वरूप माना जाता है कि धर्म कल्याणकारी होना होना चाहिए, धर्म जो है वो सुदृढ़ होना चाहिए और साथ में आध्यात्मिकता को भी लिए हुए होना चाहिए। धर्म की इतनी व्याख्या है। और इतने जितनी मैंने आपको बातें बताई है, इससे पार धर्म से संबंधित कोई प्रश्न पुरुषार्थ चातुष्ट से नहीं आता है, ना ही आया है आज तक। ठीक है, बस ये धर्म की व्याख्या थी। अब बात आती है अर्थ की। ये अच्छा, धर्म की एक व्याख्या मनुस्मृति के अनुसार आप लिख लीजिए, बड़ा ये इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट मनुस्मृति, क्योंकि मनुस्मृति को बार बार जला दिया जाता है, बेचारी कुछ की भी नहीं और उसको जला दिया जाता है, तो इसलिए मनुस्मृति लिख लीजिए ताकि आपको कभी लगे तो कम से कम बताइए कि क्या है मनुस्मृति। देखिए, धृति क्षमा, धृति ही क्षमा, दामोस्तेयम, दामो, उसके बाद यस टाइप का बनता है, फिर स्तेयम, शौच मिंदु या निग्रह, शौच मिंदु या निग्रह, धी विद्या, धीय विद्या, दशकम धर्म लक्षणम, दशकम धर्म लक्षणम, दशकम धर्म लक्षणम।
सर फिर से एक बार रिपीट करिए।
सर एक बार और रिपीट कर दीजिए सर।
देखिए, धृति क्षमा, धृति क्षमा, दामोस्तेयम, शौच मिंदु या निग्रह, शौच मिंदु या निग्रह, धी विद्या, धी विद्या, सत्यम क्रोधो, सत्यम क्रोधो,
रिपीट कर दीजिए।
धर्म लक्षणम।
सर आपने तो सर आपने तो विद्या दशकम धर्म लक्षणम ऐसे बताया था।
विद्या?
विद्या दशकम धर्म लक्षणम।
ऐसे
हाँ सर विद्या जी दशकम धर्म लक्षणम।
हाँ तो दर्शक यही तो मैं बोल रहा हूँ। ये बोल रही है विद्या धर्म।
अभी सत सतकम
अभी तो।
मैं बोल रहा हूँ, सुनो सुनो सुनो।
बोले सर।
धृति क्षमा दामोस्तेयम शौच मिंदु या निग्रह, धी विद्या सत्य, सत्यम क्रोधो दशकम धर्म लक्षणम। सत्यम क्रोधो, सत्य और क्रोध भी तो आएगा, अक्रोध। सत्यम क्रोधो दशकम धर्म लक्षण ठीक है। लिखिए इसका मतलब क्या हुआ? धृति, सबसे पहला लिखिए धृति धृति यानी कि धैर्य, क्षमा यानी कि क्षमाशील होना, गलतियों को माफ़ करना। दूसरा तीसरा दम दम का मतलब वासनाओं पे नियंत्रण, वासनाओं पे नियंत्रण। फिर आस्तेय का मतलब चोरी ना करना। शौच का मतलब अगला है शौच, उसका मतलब होता है शुचिता, स्वच्छता। इंद्रिय निग्रह का मतलब होता है इंद्रियों को वश में करना। फिर धी धी का मतलब होता है बुद्धि। ये बुद्धि विजडम वाली है, कल्याणकारी बुद्धि, चालाकी वाली नहीं। ठीक है, बुद्धि। विद्या सत्यम अक्रोधो, यानी कि विद्या, जितना हो सके ज्ञान प्राप्त करने की भूख। सत्य, यानी वाणी, कर्म और मानसिक तौर से सत्य का पालन करना। और अक्रोध का मतलब क्रोध ना करना, गुस्सा ना करना। ये मानव के, मानव धर्म के दस लक्षण हैं। ठीक है। अब लिखिए अकॉर्डिंग टू गौतम ऋषि गौतम ऋषि के अनुसार क्या है धर्म? लिखिए, यतो यतो अभ्युदय निश्रेयस, यतो अभ्युदय निश्रेयस सिद्धि सधर्म।
हृदय यतो यतो अभ्युदय।
निश्रेयस निश्रेयस सिद्धि सधर्म। निश्रेयस सिद्धि सधर्म। इसका मतलब हुआ कि जिस काम को करने से जिस काम को करने से अभ्युदय अभ्युदय
सर अभ्युदय का अर्थ?
अभ्युदय का मतलब होता है उगना, आगे बढ़ना, कंटिन्यू करना।
क्या?
अभ्युदय का मतलब होता है किसी चीज का राइज होना, राइज होना, राइज का मतलब होना वृद्धि। निश्रेयस यानी निश्रेयस का मतलब होता है श्रेय होना, किसी जब आपकी कांति बढ़ती है, जब आपका आवरा बढ़ता है, जब आपको लोग जानते हैं, that is called श्रेय। निश्रेयस की सिद्धि हो वो धर्म है, यानी कि कुल मिला के अच्छे काम करेंगे तो बाय डिफॉल्ट आपका नाम होगा। कहने का मतलब ये गौतम ऋषि के अनुसार। आगे लिखिए वात्सायन ने, आगे लिखिए वात्सायन ने धर्म को मनसा वाचा कर्मणा की की श्रेणी में बांटा है। मनसा वाचा कर्मणा यानी मन, वाचिक और कर्म की श्रेणी में बांटा है। आगे लिखिए one of the most famous famous इसको इंपॉर्टेंट भी लिख सकते हैं, महाभारत के वन पर्व, महाभारत के वन पर्व के 313 बटा 313 अपॉन 128, 313वें खंड के 128वें सूक्त में आता है क्या? धर्म एव हतो, धर्म एव हतो हंति, धर्म एव हतो हंति, धर्म एव हतो हंति, धर्मो रक्षति रक्षितः। ये लाइन सुनिए आपने ना, धर्मो रक्षति रक्षितः, बहुत फेमस लाइन है। धर्मो रक्षति रक्षितः।
रक्षति रक्षति।
हम्म, आगे लिखिए तस्माद धर्मो न हंतव्यो, तस्माद धर्मो न हंतव्यो, तस्माद धर्मो न हंतव्यो मा नो धर्मो हतो वधीत। मा फिर आगे है नो धर्मो हतो वधीत।
सर ये मानो है या मानो?
माँ अलग है, नो अलग है।
आगे।
धर्मो हतो वधीत, धर्मो हतो वधीत।
इसका क्या अर्थ हुआ? यानी कि मरा हुआ धर्म करने वाले का नाश और रक्षित धर्म रक्षक की रक्षा करता है। और रक्षित धर्म रक्षक की रक्षा करता है। मरा हुआ धर्म मारने वाले का नाश, यानी कि अगर आपका धर्म मर जाता है तो अगर आप अधर्मी हो जाते हैं तो मरा हुआ व्यक्ति भी आपके लिए काल है, समझ रहे हैं? और अगर आपकी स्थिति बेकार हो जाती है, यानी आपको धर्म फॉलो करना चाहिए। और जो अगर आप धर्म की रक्षा करते हैं तो बिल्कुल अगर मुर्दा भी है तो वो भी आपकी रक्षा कर लेगा, ठीक है ना? यानी कि ईश्वर आते हैं आपकी रक्षा करने के लिए, इसलिए तस्मात धर्मो न हंतव्य, इसलिए धर्म का हनन कभी नहीं करना चाहिए। मानो धर्मो हतो वदेत, है ना, मरा हुआ धर्म कभी हमको न मार डाले, ये डर बना रहना चाहिए। और भगवत गीता का तो आपने सुना ही होगा, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थान धर्मस्य दात्मन सृजान्यहम्। ठीक है, कुमारिल भट्ट के अनुसार लिख लीजिए एक और परिभाषा। कुमारिल भट्ट ने लिखे, कुमारिल भट्ट ने लिखा है, कुमारिल भट्ट ने लिखा है धर्माख्यम विषयम, धर्माख्यम विषयम वक्तुम मीमांसया प्रयोजनम। ठीक है, वक्तुम मीमांसया प्रयोजनम, यानी कि मीमांसाओं का उद्देश्य क्या है? सिर्फ और सिर्फ धर्म के बारे में बोलना, ठीक है, धर्म के विषय में टिप्पणियां करना, कुमारिल भट्ट के अनुसार है ये परिभाषा। ठीक है, उपनिषदों में आता है अहिंसा परमो धर्म, आपने सुना ही होगा। ठीक है, अहिंसा परमो धर्म, धर्म हिंसा तथैव च, ये लाइन है, अहिंसा परमो धर्म, धर्म हिंसा तथैव च। तो ये सब धर्म की परिभाषाएं हैं। धर्म पे मैंने आपको बताया कि एक व्यक्ति जो है मराठी मानो उसने 600 पन्ने की किताब लिख दी, तो हम लोग कितनों घंटे भी इस पे बात कर ले कम ही है। ठीक है, और हर जगह इस पे संबंधित कुछ ना कुछ आपको मिल जाएगा। अब बात आती है अर्थ की। अर्थ शुरू करूं मैं उसके पहले एक कहानी मैं आपको सुनाता हूं। अर्थ जो है बेसिकली एक ऐसा प्रयोजन है जिसके कारण से समस्त संसार चलायमान है और अर्थ के ही चक्कर में धूर्तता जन्म लेती है। तो धूर्तता पे कहानियों का बहुत बड़ा काफिला है, आपको बाकायदा पता होगा।
काफिला का मतलब ये है कि बहुत सारी कहानियाँ बहुत प्रचलित है। एक कहानी याद आती है मुझे कि एक एक आदमी था, सेना में भर्ती का कार्यक्रम चल रहा था। ओशो सुनाते हैं इस कहानी को बहुत फ़ेमस, बड़ा रोचक तरीके से। अगर आप ओशो को कभी सुनेंगे तो आपको ओशो का एक एक अगर आपको कभी कपिल शर्मा देखने का मन करे ना तो उसके बजाय आप ओशो को सुना करो, ठीक है, बड़ा मज़ा आएगा आपको। <laughs> मतलब ओशो के फनी स्पीचेस आप यूट्यूब पे लिखना तो आपको देखने को मिलेगा। क्या बेहतरीन जोक्स, और उनकी आवाज़ जब निकलेगी ना तो आपको लगेगा कि वो कपिल शर्मा के बाबूजी हैं। मतलब इतनी <laughs> ज़बरदस्त योग्यता उनके पास है हंसाने की। तो आप उनको सुनेंगे बड़ा मज़ा आएगा। तो सुनाते कहते क्या कि मुल्ला नसरुद्दीन को पकड़ लिया, बोले चल तुझे भर्ती करा देते हैं सेना में। उस समय लड़ाई चल रही थी तो मुल्ला नसरुद्दीन जो है वो वो तो बड़ा धूर्त था, वो हमेशा सोचता था अपना प्रॉफिट सोचता था। तो उसने क्या किया कि वो बोले नहीं नहीं मैं नहीं दूँगा किसी भी तरीके से। और उस समय तो सेना में भर्ती करना अनिवार्य था, लिहाजा उसको किसी भी तरीके से हर एग्ज़ाम में पास किया जा रहा था। उसके, उससे एग्ज़ाम लिया गया, टेस्ट लिया गया, टेस्ट में उसने सारे आंसर गलत लिखे, लेकिन फिर भी उसको पास कर दिया गया। फिर उसको आगे बढ़ाया गया कि चलो ठीक है आगे। अब अंत में करते करते सारा टेस्ट होते होते आँखों का टेस्ट होना था, तो लेके जाके बड़ा सा बोर्ड लगा दिया, बोर्ड पे लिखा, बोला कि देखो ये अक्षर दिख रहा है तुम्हें। तो उसने बोला कि अक्षर अक्षर तो क्या मुझे बोर्ड भी नहीं दिख रहा है, कहाँ है बोर्ड, बोर्ड दिख रहा है क्या आपको, ठीक है। फिर मुल्ला नसरुद्दीन की इस धूर्तता को अधिकारियों ने भांपा तो बहुत बड़ा सा बोर्ड लेके आए और बड़े बड़े अक्षर लेके आए। बोले सर देखो मेरे को तो आप भी नहीं दिख रहे हो, आपकी आवाज सिर्फ सुनाई दे रही है, मेरी आँखें बहुत बेकार है। मुल्ला नसरुद्दीन अपने इस युक्ति से कितना भी बच सकता था बचता। फिर अधिकारियों ने थाली मंगाया, ये देख थाली। अब जैसे ही मुल्ला नसरुद्दीन ने वो थाली, अब थाली को उन्होंने बजा के दिखाया, बोले देख ये तुझे दिख रही है। मुल्ला नसरुद्दीन चौंकते ही बोला अरे ये मेरी अठन्नी कहाँ खो गई थी, कितने दिनों से ये अठन्नी गायब थी, आप इसको लेके आए, मैं बड़ा खुश हुआ। आ, मुल्ला नसरुद्दीन के इस तरीके को देख के अधिकारी बड़े सख्ते में आ गए, फिर उसको अंत में भगाना पड़ा। वो चौंका और फिर बड़े मौज से गया और जाके वो सिनेमा हॉल में बैठ गया, फिल्म देखने लगा। फिल्म देखा तो अब जैसे अधिकारी देख रहे थे कि ये जाएगा जहाँ मैं उसको फॉलो करूँगा, अधिकारी भी पहुँचे और जाके देखे तो ये सिनेमा हॉल में फिल्म देख रहा, उसके बगल में बैठ गए। जैसे ही फिल्म खत्म हुई और लाइट जली तो मुल्ला नसरुद्दीन अपने अगल बगल में ऑफिसरों को देखा, तो इससे पहले ऑफिसर्स कुछ बोले, खुद ही जोर से बोला भाई साहब ये बस कहाँ जा रही है। हाँ, <laughs> तो अधिकारियों ने बोला कि नहीं नहीं ये सच में अंधा है। क्यों ऐसा है? क्योंकि मुल्ला नसरुद्दीन जो है वो अपने अर्थ के उद्देश्य को पूर्ण करने हेतु सेना में नहीं जाना चाहता था। वो चाहता था कि वो व्यवसाय करे, धूर्तता करे और धूर्तता से एक विषय वस्तु कमाए जिसको अर्थ बोला जाता है।
अर्थ से ही चाणक्य ने लिखा अर्थशास्त्र, और वो बनता है इकोनॉमिक साइंस, और यही वो अर्थ है जिस अर्थ की हम लोग बात कर रहे हैं। अर्थ का मतलब ये है जिस चक्कर में धूर्तता जन्म लेती है, यानी कि मनुष्य यदि पैसे कमाने का उद्देश्य त्याग दे तो धूर्तता नब्बे प्रतिशत शून्य हो जाएगी। हर मनुष्य, जो भी आप हो, चाहे मैं, चाहे समाज, कोई भी हो, उसके पैसे कमाने में कहीं ना कहीं धूर्तता जरूर शामिल है। और सबसे बड़े धूर्त हैं ये बैंक वाले। क्यों बैंक वाले हैं? क्योंकि ये बोलेंगे कि आपको तीन महीने का, आपको अगर आपने मान लीजिए एक लाख रुपए रखा है तो इनके तीन महीने का ब्याज जो आता है आपके बैंक में लगभग छह रुपए या सात रुपए या बारह तेरह रुपए ये आ, क्या कहते हैं क्रेडिट करते हैं, तीन तीन महीने में तिमाही चलता है। और जब इनको अपना पैसा लेना होता है, एसएमएस चार्जेस के नाम पे नौ सौ रुपए और ईमेल चार्जेस के नाम पे तीन सौ रुपए, अकाउंट मिनिमम दस हजार रुपए से अगर एक रुपए भी कम हुआ तो उसमें प्रतिदिन जो है करीब पचास या साठ रुपए वो काटेंगे, उसमें से काटते काटते मेरा बारह हजार रुपए काट लिया इन सबने, ठीक है। <laughs> तो तब से मैं जानता हूँ कि बैंक वाले सबसे बड़े धूर्त हैं सभी, तो और एक्सिस बैंक वाले उससे भी बड़े धूर्त हैं। <laughs> तो ये क्यों है? अर्थ के नाम पे, और आपको क्रेडिट कार्ड देंगे, आप क्रेडिट कार्ड लीजिए, आपको डेबिट कार्ड देंगे, फला कार्ड देंगे, वीजा कार्ड देंगे, दुनिया भर की चीजें। तो ये कहने का मतलब, बैंक का मतलब ये होता था कि पैसा व्यक्ति जाए और सुकून से सेफ रखे, ऐसी जगह होती थी बैंक पहले। और आज के समय में लूटने का सबसे बड़ा जरिया है बैंक, है ना। बैंक में लूटी जा रही है, लूट मची रखी। तो अर्थ का मतलब कुल मिला के यही सिस्टम है कि बैंक से संबंधित यानी पैसे से संबंधित जो भी विषय वस्तु है वो अर्थ का प्रमुख वो हिस्सा है। इसको पुरुषार्थ चातुष्य में सेकंड स्थान क्यों दिया, मुद्दा ये भी है। मुद्दा इसलिए है क्योंकि देखिए धर्म जैसे ही फॉलो होगा तो उसके बाद आती है सेकंड चीज आती है नीड ऑफ सर्वाइवल, कैसे आप अपना जीवन चला पाएंगे। और आपके जीवन के चलायमान होने के लिए अर्थ का उपयोग बहुत जरूरी है। मनुष्य जब तक विनिमय नहीं सीखता है, विनिमय का मतलब यह है कि आपसे यदि कोई वस्तु मुझे चाहिए तो मुझे आपकी उस वस्तु के प्रति अपनी कोई वस्तु देनी पड़ेगी। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि अगर मैं किसी दुकान पे जाता हूं और मुझे वहां से आटा खरीदना है तो मुझे कुछ पैसा देना पड़ेगा, और यही पैसा विनिमय का माध्यम बनता है। और इसी पैसे में फिर बात होती है धीरे धीरे लूट की। पैसा दूंगा मैं आपको दस किलो आटे का और आप मुझे देंगे नौ किलो सात सौ ग्राम आटा। इस हिसाब से यदि तीस लोगों को या पचास लोगों को आपने दिन में आटा बेचा तो जो लूट मची तो धीरे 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 लूटना शुरू, यहीं से बात शुरू होती है। और जब पैसा प्रॉफिट बनता है तो सबसे पहले जिसका हनन करता है, जानते हैं किसका? वो धर्म का। तो धर्म के जस्ट पीछे चलता है अर्थ। अर्थ के कारण ही धर्म का नाश हो रहा है और आगे भी होता रहेगा। जितने ये, जितना ये अंग्रेजों का जमाना जब से आया, अंग्रेजों से पहले ये जितने मुगल वगैरह आए, जितने ये मुसलमान जो भी राजशाही चली है सातवीं शताब्दी आठवीं शताब्दी से, जब से बख्तियार खिलजी वगैरह बहुत सारे हैं ये आपके सातवीं शताब्दी वाले जो लोग थे, इन लोगों का जो क्रम था, उसके बाद खिलजियों का जो क्रम था, उसके अलावा दास वंश था, ये सब के सब अपने अपने बाप को मार मार के राजा बने हैं सब। यानी कि कोई भी ऐसा नहीं रहा है जो जिसको बाकायदा चुना गया हो कि आप बन जाइए, है ना। चाहे वो क्या कहते हैं जहांगीर हो, जहांगीर को शाहजहां हो, शाहजहां का अकबर हो, अकबर का अकबर ही तो बस थोड़ा सा उसको, उसके बाप को हुमायूं को दौड़ा लिया था इसने, शेरशाह ने, उस चक्कर में अकबर बना, है ना। कहने का मतलब सब एक दूसरे को मार मार के, मार मार के, मार मार के बने। और क्यों बनते थे? क्या वो है क्या जिंदा? अलाउद्दीन खिलजी ने अपने चाचा की हत्या कर दी, चाचा और पिता भी थे वो, तो उसकी हत्या कर दी, तो क्या आज अलाउद्दीन खिलजी जिंदा है क्या? उसका नाम भी कोई नहीं जानता कि वो कब पैदा हुआ, क्या हुआ, कैसे निपट गया। तो कहने का मतलब ये है कि उसने धर्म की रक्षा नहीं की, धर्म को हनन, मतलब अर्थ के चक्कर में धर्म की हत्या की उसने। धर्म उसका था कि उसका जो दूसरा भाई था वो राजा बनता, या अकबर के भी खानदान में जितने हुए हैं सब, ये सब अपने अपने अलग अलग हिस्सों में बनते आए। कहने का मतलब ये कि अर्थ जो है वो युद्ध कराता है और वो धर्म का हनन करता है। लिहाजा धर्म के जस्ट बाद की जो सीढ़ी है उस सीढ़ी पे अर्थ रखा गया है, और अर्थ के बाद की जो सीढ़ी है वो है काम, और काम के बाद की जो सीढ़ी है मोक्ष। लिखिए अर्थ का शाब्दिक अर्थ, what is the meaning of अर्थ, अर्थ का अर्थ है ना, हेडिंग होगी आपकी अर्थ का अर्थ। पहला वाला अर्थ जो है उसका मतलब है इकोनॉमिक्स, और दूसरा वाला अर्थ जो है उसका मतलब है मीनिंग, ठीक है ना। अर्थ का अर्थ लिखिए, अर्थते सर्व इति अर्थ, अर्थ्यते सर्वै इति अर्थ, यानी कि जो यत्र तत्र सर्वत्र विद्यमान है वही अर्थ है। यत्र तत्र सर्वत्र जो विद्यमान है वही अर्थ है। देखिए चाणक्य के अनुसार, चाणक्य के अनुसार राष्ट्रस्य मूल अर्थ, राष्ट्र का या किसी देश का मूल जो है वो है अर्थ। राष्ट्रस्य मूल अर्थ, राष्ट्र का जो मूल है वो अर्थ है। राष्ट्र का जो मूल है वो अर्थ है। कौटिल्य ने त्रिवर्ग में, त्रिवर्ग यानी कि धर्म, धर्म है, अर्थ है, है ना, और काम है जिसको कर्म भी बोलते हैं।
इन तीनों में अर्थ को प्रमुख माना है, इन तीनों में अर्थ को प्रमुख माना है। और मैं बड़ा इत्तेफाक रखता हूँ चाणक्य की इस बात से कि उन्होंने धर्म को प्रायोरिटी के बजाय अर्थ को प्रायोरिटी दी है, और उस प्रायोरिटी को मैं सिद्ध भी कर सकता हूँ। पता है उन्होंने क्या कहा है? लिखा है वृत्ति मूलम अर्थ लाभ। चाणक्य ने कहा है, लिखिए, वृत्ति मूलम अर्थ लाभ, यानी अर्थ लाभ का मूल वृत्ति है। चाणक्य ने अर्थ को पता महानता क्यों दी है, प्रधानता क्यों दी है? क्योंकि जिस व्यक्ति ने अर्थ को संयमित कर लिया वो बाय डिफॉल्ट धार्मिक हो जाएगा। इसीलिए आजकल आजकल तो इतने लुटेरे बैठे हुए हैं सब बाबाओं के नाम पे, जितने ये बहुत सारे लोग हैं, बहुत बढ़िया वीवीआईपी व्यवस्था देते हैं, दर्शन कराने के लिए वीवीआईपी लाइन है, है ना, कोई व्यक्ति कष्ट नहीं दे झेल सकता, दस मिनट खड़ा नहीं रह सकता। पैसा आपके पास है तो आप भगवान के साथ भी जाके जल्दी मुलाकात करके आ सकते हैं, है ना। तो ये ये पहुँच है पैसे की। पैसा ही है जो व्यक्ति के ईमानदारी का और बेईमानी का कारण बनता है। विवेकानंद ने एक बड़ी शानदार टिप्पणी की है और मैं इस टिप्पणी को हमेशा कहता हूँ और बड़ा बड़ा आनंद आता है उस टिप्पणी को कहते हुए भी। उन्होंने कहा है कि कोई भी व्यक्ति, आप लोग अपने पे जस्टिफाई कीजिएगा कि ये बात सही कही है विवेकानंद ने कि नहीं की है, क्योंकि आपकी बात को तो मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन आप अपनी बात को तो जानते ही हैं। हर व्यक्ति के जीवन में कुछ ऐसे राज होते हैं जिसको वो सिर्फ वही जानता है और वो किसी अपने से क्या, अपने अला, अपने को भी नहीं कहना चाहता है कुछ राजों को कि भैया मैं, मेरा कहीं मेरे अंदर बैठा हुआ भगवान उस बात को ना सुन ले तो कहीं मेरा बेड़ा गर्क ना कर दे, ठीक है, तो अपने से भी भूला हुआ है, उस वाले राज को याद कीजिए। विवेकानंद ने कहा है कि हर व्यक्ति तभी तक ईमानदार है जब तक उसे बेईमानी करने का भरपूर मौका ना मिला हो या उसकी कीमत ना मिली हो। समझ रहा है? किसका मतलब यह है कि हर व्यक्ति कोई सौ रुपए में बिक जाता है तो कोई लाख रुपए में बिक जाता है, बिकता जरूर है। वही बात कहना चाह रहे हैं विवेकानंद कि हर व्यक्ति की एक निश्चित कीमत है, ठीक है। तो इसी बात को मूल बताते हैं चाणक्य भी। चाणक्य भी कहते हैं कि ऐसा है कि ये सब वृत्ति लाभ के चक्कर में हो रहा है, ये धर्म जो है ये सेकेंडरी है, धर्म का प्रपंच है सारा का सारा, ठीक है, चाहे कितना भी। और चलिए उस धर्म को हटाइए, अगर आज वाले धर्म को देख लिया जाए हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई में भी, तो इसमें भी धर्मावलंबी लोग हैं, वो सब के सब अर्थ के चक्कर में धर्मावलंबी हैं। नहीं तो अब इसमें अगेन ओशो, देखिए ओशो जो है ना, उनका दर्शन मुझे आज के समय में कुछ बातें उनकी बड़ी शानदार लगती है, कुछ बातों में तो बड़ा मतलब मैं बहुत विरोधी हूँ ओशो का, लेकिन कुछ बातों में मेरे को बड़े शानदार लगते हैं। धर्म को लेके उनकी बड़ी अच्छी व्याख्या है, धर्म और अर्थ को। बोलते भगवान से तुमको डरा डरा के रखा हुआ है लोगों ने, ठीक है, कि भगवान के पास जाते हो तो प्रसाद लेके जाओ, भगवान के मंदिर में तुम जाओगे ना उसके पहले दरवाजे पे ही दुनिया भर के लोग बोलेंगे कि यहाँ इस वाले मंदिर का तो ये नीला वाला फूल ही चढ़ावा है, ये नहीं चढ़ाओगे तो ये वाले भगवान नहीं प्रसन्न होंगे। अलग अलग, जैसे केदारनाथ आप चले जाइए तो केदारनाथ महादेव में आपको वो क्या कहते हैं ब्रह्म कमल चढ़ाना पड़ता है, ठीक है। वो बोलते हैं कि ब्रह्म कमल चढ़ाइए तभी महा केदार केदारनाथ महादेव खुश होंगे। और यही आप अगर उज्जैन महाकालेश्वर चले जाइए तो तो वहां स्वरूप बदल जाता है। महाकाल एक ही है, उनको फूल से लेना देना है क्या, उनको तो प्रेम से लेना देना है ना। वो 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 जिस जिस भाव से आप जा रहे हैं उस भाव से लेना देना है। लेकिन वहां जिस तरीके से लोगों को मैनिपुलेट किया जाता है कि पचास रुपए वाली थाली से नहीं पांच सौ रुपए वाली थाली से भगवान जल्दी खुश होंगे। लाइन्स बना दी है कि ये V V I P, V I P, normal I P, फिर आईपी, फिर पी, मतलब है ना, VVIP most very very important person, VIP very important person, IP important person, फिर पर्सन और पीछे बाद में हम लोग। तो हम लोग तो सातवीं आठवीं लाइन में आ गए ना, फिर हमारा क्या उद्देश्य रहा? फिर तो महादेव को बस दूर से हेलो करके और जल्दी भागो भागो भागो, निकलते रहो निकलते रहो, बस हेलो प्रभु प्रणाम चलते हैं। तो यही तो सिस्टम है सारा का सारा। ये क्या, ये ये अर्थ हो गया ना फिर तो आज का धर्म है। वैसे ही मौलानाओं का आप हिसाब किताब देख लीजिए, जितने ये व्याख्याकार हैं सब, ये क्या करते हैं, इनको फंडिंग मिलती है, फंडिंग मिलती है तो ये कट्टरता के माध्यम से व्याख्या करते हैं सब। कायदे से देखा जाए तो आजकल देखिए इतना सब आता है कि मौलाना ने ये कर दिया, जमात गई तो ये कर दिया, वहां पे बच्चे पढ़ने गए तो उसके साथ ये हो गया, हदीस में ये हो गया, कुरान में ये हो गया, दुनिया भर की गलत गलत इंफॉर्मेशन। ऐसे क्रिश्चियनिटी को देखिए, आपस में नहीं पटती है इनकी। अच्छा चलिए वो सब छोड़िए, इस्लाम को अगर देख रहे हैं तो देख लीजिए, आपस में सिया और सुन्नी की आपस में नहीं पट रही है। आप पाकिस्तान में जाके देखिए तो मर मिटेंगे सब एक दूसरे को लड़ाई करके। ऐसे प्रोटेस्टेरियन जो है सब, ये क्रिश्चियनिटी वाले जो है सब, इनकी आपस में नहीं पट रही है। दो एक ही मतलब ईसा मसीह प्रमुख है, उनकी दो शाखाएं हो चुकी हैं। ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि धर्मावलंबियों ने अपने अर्थ को धर्म से जोड़ के रख रखा। ठीक है, साईं बाबा को देखिए, साईं बाबा वालों का कि साईं बाबा जिंदगी भर भीख मांगते रहे, उनको सोने का बना दिया। हाँ, तो सबका मतलब अपना एक एक स्वरूप है भाई। मंदिर के छत्र को सोने से अगर गढ़ दोगे तो क्या भगवान आनंदित हो उठेंगे क्या? भगवान को क्या लेना देना भैया सोने से? तो वही सारी बातें, अर्थ का अर्थ जो है वो यही है कि सर्वे गुणा कांचन माश्रयन्ते, एक बात कही जाती है, लिखिए बताते हैं इस बात, इस लाइन को लिख लीजिए, सर्वे गुणा कांचन माश्रयन्ते है। यानी अगर इसका शाब्दिक नहीं अशाब्दिक अर्थ में बताऊं तो जिसके पास सोना है वो सभी गुणों को धारण कर किए हुए है। सोने का मतलब जिसके पास पैसा रुपया है वही महान है, ठीक है ना। एक क्या तो नाम है उसका, बांग्लादेश में एक हीरो है, उसका नाम अलोम विलोम कुछ ऐसे करके नाम है, आप कभी सर्च कीजिएगा, बांग्लादेश वेरी फेमस हीरो। हाँ उसका नाम है अलोम शायद नाम है, कि क्या नाम है, है ना, बांग्लादेश, रुके मैं सर्च करके बताता हूँ। अलोम, हाँ अलोम ही नाम है उसका, अलोम विलोम नहीं नाम है, अलोम। आप उसको ना आज नाम लिख लीजिए उसका, अलोम को, ठीक है, ए एल ओ एम। वो बांग्लादेश का अक्षय कुमार है और आप उसकी शक्ल देख लीजिएगा, आप यूट्यूब फोड़ देंगे <laughs> उसके, उसको देखने के बाद, ठीक है ना। <laughs> मतलब वो इतना गंदा है, एक एक होता है गंदा, एक होता है निहायती गंदा। गंदा मतलब मैं टिप्पणी नहीं कर रहा हूँ उसके रंग भेद और आ, मतलब ये ये नहीं कह रहा हूँ, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि वो हीरो बनने लायक नहीं है। हीरो का मतलब होता है थोड़ा ठीक ठाक सा लगे, जो कम से कम गुंडों को मारे तो कोई उसमें फिजिक्स वगैरह लॉ नियम कायदा कानून लगे। आप उसको देखे तो आपको विश्वास उठ जाएगा हीरोपंती से कि ये हीरो का जो ये सिस्टम चल रहा है। क्यों है वो हीरो जानते हैं? क्योंकि उसके पास पैसा है, पैसा है इसलिए वो फिल्में खुद की प्रोड्यूस कर लेता है और पूरे बांग्लादेश में चलती हैं वो फिल्में, तो वो फेमस है। तो पैसा कहने का मतलब ये है, वही बात अपने धर्मशास्त्र करते हैं कि सर्वे गुणा, सबका सब गुण है अगर आपके पास सोना पैसा रुपया धन दौलत है तो, ठीक है। तो कुल मिला के धन ही सब कुछ है, अर्थ ही महत्वपूर्ण है, ये चाणक्य ने बता दिया, ठीक है। अब बात करते हैं काम की। काम का शाब्दिक अर्थ होता है कि जो भी आप इच्छा करें वो आपको मिल जाए। काम जो है बेसिकली कामना शब्द से आता है, कामना, इसकी परिभाषा है कामना की या काम की। काम्यते जनय रीति ही कामः सुख। अब मूर्खों ने, मतलब ये बेवकूफों ने काम को पता है क्या बना के रखा हुआ है? काम का अर्थ बना दिया है कि कैसे हवस जो होती है ना उसको काम बना दिया है, सेक्स वाली पूरी प्रोसेसिंग को इसको काम के अर्थ में किया, अरे कामेक्षा जागी या इस तरीके की विषय वस्तु से। काम का मतलब होता है कामना, कामना that means whatever you want. और इसका अर्थ क्या हुआ? तक काम्यति जनय रेति काम सुख, या यानी कि जिसकी सुख जिसकी कामना से, यानी सुख की कामना जो मनुष्यों के द्वारा की जाए, जिस सुख की कामना मनुष्य द्वारा की जाए वही काम है। ये काम का अर्थ शाब्दिक अर्थ, कामना शब्द से मिलके ये बनता है। सुख यानी वह सुख जिसकी कामना मनुष्य द्वारा की जाए, वास्तव में वही काम है। माना जाता है कि कामना ही मनुष्य के सुख का कारण है। कामना जो है वो मनुष्य के सुख का कारण है। एक राजा था, उसके पास एक तोता था, तो वो बोलता रहता था बार बार में कि बस इतनी सी बात है। अब एक रात वो ऐसे ही उसको दौरा पड़ा और वो बोलना शुरू कर दिया, बस इतनी सी बात है, बस इतनी सी बात है। अब राजा पागल हो गया कि ये कितनी सी बात है, ये कौन सी बात है।
फिर वो बोले <laughs> ये उसका तोता उसे पूछता कौन सी बात है बता, तो तोता बोलता बस इतनी सी बात है। अब राजा परेशान, अगले दिन दरबार में पहुँचा, बोला अगर इसका सॉल्यूशन तुम लोगों ने मंत्रियों ने नहीं किया तो तुम सबको फांसी पे लटका दूँगा। अब जितने भी मंत्री लोग थे सब भागे तुरंत कि इसका पता करके आओ, पूरे राज्य में दौड़े, बस इतनी सी बात है, आखिर कितनी सी बात है, है? तो सब भागे। अब उसमें सबसे ज्यादा बर्डन जो था वो पंडित जी पे था, क्योंकि पंडित जी लोगों का काम होता था बुद्धिमानी युक्त बातें करना, है ना, शास्त्र वगैरह से ढूंढ के निकालना कि बस इतनी सी बात है, ये कितनी सी बात है। वो तोता बोले जा रहा है इतनी सी बात है, राजा पागल हो गया, पंडित जी भाग रहे हैं, भागते भागते अब कुछ नहीं हो सकता था, लिहाजा अब उनकी मृत्यु तय थी। उनको लग रहा था कि अब तो मरने वाला, आते समय चरवाहा मिल गया। वो बोले क्या हुआ पंडित जी इतने परेशान क्यों हो? तो उसने बोला कि अरे यार ऐसी ऐसी बात है, इतनी सी बात है, एक तोता बोलता है मुझे समझ में नहीं आता। बोले इसका उत्तर तो मुझे पता है, कितनी सी बात है। बोले ठीक है तो अरे प्रभु तो तुम चलो बता दो राजा को, मुझे बता दो मैं बता दूँगा। बोले नहीं नहीं मैं ही बताऊँगा राजा को। लिहाजा उसने चरवाहे ने बोला देखो ऐसा है कि मैं, मेरी गाय भैंसे चल रही है, इसको तो मैं छोड़ दूँगा, लेकिन मेरा ये जो कुत्ता है ना इसको लेके चलना पड़ेगा, और मैं ठहरा बूढ़ा आदमी अपने पीठे पे रख नहीं सकता, तुम एक काम करो इस कुत्ते को अपने सर पे टांग लो, मेरे साथ लेके चलो, क्योंकि कुत्ता दूर तक जा नहीं पाएगा, मैं चल लूँगा। ठीक है चलो। कुत्ते को पंडित जी टांग ली, क्योंकि मरता क्या ना करता। पहुँचे, राजा से पूछा कि क्या है, तो राजा ने बोला कि बता इसका क्या मतलब है, बस इतनी सी बात है। तो बोला ये देख रहे हो पंडित जी को, ये मूर्खों के महास्वामी है, ब्राह्मणों को कुत्ता छूना भी नहीं चाहिए ऐसा धर्मशास्त्र कहते हैं, और ये जो है सिर्फ अपनी कामना के चक्कर में कि भैया मेरी जान ना जाए, मेरी जो कामना है, इच्छा है, जिसकी मृत्यु, इच्छा क्या है, व्यक्ति जिए, सुखी से जिए, और आपने ये घोषणा कर दी कि आधा राज दे दूँगा और नहीं तो फांसी दे दूँगा, ये दोनों कामना है, एक कामना नहीं है और एक कामना है, एक कामना है कि आधा राज्य मिल जाएगा और एक कामना है कि इच्छा मतलब मरू ना मैं। तो कामना दो प्रकार की होगी, पॉजिटिव, पैसिव और निगेटिव, है ना। तो ये आदमी जो है इन दोनों से भरपूर है, धर्म का त्याग कर दिया। चातुष्ट में धर्म को बताया गया प्रमुख, धर्म अर्थ काम मोक्ष, काम को थर्ड बताया गया, और ये आदमी जो पंडित जी है ये उसी कामना के चक्कर में अपने धर्म का त्याग कर दिया। तो तोता आपका बोलता बस इतनी सी बात है, यानी कि कामना के चक्कर में धर्म का त्याग, यही इतनी सी बात है। तो राजा बड़ा खुश हुआ, राजा ने उसको बोला तुमको आधा राजपाट और पंडित जी की जय जयकार। ठीक है, तो वो बेचारे जय हिंद जय भारत। तो इसलिए कभी तोता वगैरह ना पाले, इस कहानी से ये सीख मिलती है। ठीक ठीक है ना, क्योंकि अगर ये तोते अगर कभी कहानी कहने लग गए तो आप परेशान हो जाएँगे, लिहाजा तोता ना पाले, है ना, और कुत्ता भी पाले तो उसको सर पे ना बैठाएँ, ठीक है, <laughs> क्योंकि इन दोनों कंडीशन में जाना है। कामना, इच्छा मनुष्य की मरती ही नहीं है। आपके घर में 12 इंच की टीवी है तो 12 से 32 होगी, 32 से 42 होगी, बावन से बावन होगी, पूरा का पूरा सिनेमा हॉल हो जाएगा बड़े घर में। उतने में 100 गज का 50 गज का घर है तो 100 का होगा, 150 का होगा, और फिर 1500 हो जाएगा तो भी मन नहीं भरेगा। एक माले का है तो दो माले का, तीन माले का, चार माले का, दस माले का हो जाए तो भी मन नहीं भरेगा। फोन है आपका एंड्रॉइड, एंड्रॉइड है उससे काम नहीं चल रहा है, पहले वो टिप टिप वाला, उसके बाद एंड्रॉइड, एंड्रॉइड से आईफोन तक ना पहुंच गए तब तक काम नहीं चलेगा। छोटा सा अगर एक तोले का महिलाओं का है कि एक तोले का अगर चेन पहन रखा है तो उसमें अगर दूसरे वाली ने कहीं गलती से दो तोले का पहन लिया तो चाहिए अपनी, अपने को क्या चार तोले का मांगता है। तो इच्छाओं की कमी नहीं है, मनुष्य मर नहीं सकता है, मतलब मनुष्य की इच्छाएं नहीं मर सकती, और इच्छा नहीं मरेगी तो वो इच्छा की पूर्ति के लिए उसको चाहिए अर्थ, और अर्थ के लिए वो क्या करेगा, धर्म का बेड़ा गर्क करेगा। यानी अगर आपको आपकी इच्छाएं बड़ी हो गई हैं, भाई चोरियां क्यों होती हैं? इच्छाएं जब बड़ी होती हैं तो वो अर्थ की चोरी करता है, और अर्थ जब चोरी करता है तो चोरी खुद में धर्म का क्या कहते हैं, नाश करके होती है। यानी कि एक से दूसरा और दूसरे से तीसरा जाना तय। कामनाओं की प्रतिपूर्ति करना इस दुनिया का सबसे कठिन कार्य है, जान लीजिए। मनुष्य की कामना मर नहीं सकते, जीवन है इस बात का, ठीक है ना। अभी चश्मा अपना ये अपने मार्केट का कोई सस्ता वाला वो बेचारा दे दिया आई, आई मेकर, तो उसने आंख बनाने वाले ने तो चलेगा, लेकिन लेंस कार्ड से जब तक उसके लेंस ना आए तब तक स्टेटस नहीं पता चलेगा। एयरफोन्स जब तक स्कल कैंडी या बोस का ना हो तब तक स्टेटस नहीं पता चलेगा, और आईफोन जब तक बड़ा सा ना निकले तीन कैमरे वाला तब तक स्टेटस नहीं पता चलेगा। ये कामनाओं का उद्देश्य है। आजकल की जो सस्ती कामनाएं हैं, मनुष्य की कामनाओं का ये स्तर है, और वो भी जहां तक हो सकता है उतनी कामनाएं करता है। ये नहीं कि एक ही बार में सोच लिया कि नहीं, मतलब जहां पता लगे, ये नहीं सोच सकता है कि मैं जेट खरीदूंगा, इतना नहीं कामना कर लेता है। कामना उतनी करेगा जितने में उसको लगे कि ज्यादा मेहनत ना करनी पड़े, ठीक है। चोरी वोरी करके दाएं बाएं से काट के, देखिए सब्जी बेचने वाला अगर, अगर अधर्म करेगा तो दस रुपए या पांच रुपए का, मानते कि नहीं मानते? जो जितना बड़ा है उसका अधर्म उतना ही बड़ा होता है, हमेशा याद रखिए। छोटा व्यक्ति छोटी छोटी अधार्मिकता कर सकता है, बड़ा व्यक्ति इतनी बड़ी अधार्मिकता करता है जिसकी कोई सीमा नहीं है। और आप जितने बड़े लोग होंगे आप अपने हिसाब से जस्टिफाई कर लीजिएगा कि जो सुनार है ना वो ज्यादा चोरी करता होगा, उसके सामने, उसके दुकान के सामने बैठा हुआ सब्जी वाला नहीं। लेकिन मनुष्य जो है उस सुनार से एक रुपए नहीं छुड़वा सकता, उस सब्जी वाले से धनिया फ्री में जरूर ले लेगा, ठीक है। तो मनुष्य की कामना, एक किलो आलू पे सौ ग्राम धनिया फ्री, ठीक है। ये कामनाएं जो है ये है सस्ती कामनाएं हैं जिसकी मैं बात कर रहा हूं। अब बात आती है का, काम के बाद जो है वो है मोक्ष का। मोक्ष
लेकिन सर इनमें डिफरेंस नहीं हुआ ना?
क्या?
जैसे आपने सब्जी वाला बताया तो वो भी मतलब कामना ही रखता है, और आपने अभी जो ये सुनार वाला बताया वो भी कामना ही रखता है।
नहीं, कामनाएं,
आपने बोला ना कि छोटा व्यक्ति कम करता है,
हाँ मैं ये
तो सर इसमें क्या डिफरेंस हुआ? तो कामना तो सभी करते हैं ना।
एग्री एग्री। अब एक छिपकली है, लिजार्ड है, वो एक कीट को खा जाए या एक शेर जो है वो हाथी को खा जाए, बात दोनों बराबर है, ठीक है ना। अगर एक 50 ग्राम की चोरी करता है और एक 500 ग्राम की चोरी करता है, वो दोनों बात बराबर है। मेरे कहने का अर्थ ये है कि कामनाएँ जो है वो क्या करती हैं, अर्थ से शुरू होती हैं और अर्थ जो है वो धर्म का बेड़ा गर्क कर देता है, ठीक है ना। छोटा बड़ा नहीं, मैं ये कहना चाह रहा था इस उदाहरण के माध्यम से कि मनुष्य क्या करता है। जैसे मानिए हम अगर मान लीजिए मैं हूं और मैं जाऊंगा तो मेरी कामना ये रहेगी कि मैं उस छोटे वाले को थोड़ा ज्यादा प्रेस कर सकूं, क्योंकि मेरा सप्रेशन जब मैं उससे बड़ा हूं, बड़ा व्यक्ति छोटे वाले को जल्दी सप्रेस कर देता है, जिसको पिरामिड थियरी कहा जाता है, जिस बात को मैं आपको बताना चाह रहा हूं। पिरामिड थियरी अगर आप पढ़ेंगे बायोलॉजी का तो वो यही बात कहता है कि हर जो बड़ा है वो छोटे वाले का हनन करता है। घास को खाता है खरगोश, खरगोश को खाती खरगोश को खाता है कोई, मतलब घास को खाती है बकरी, बकरी को खाती है शेर। तो ये पिरामिड थियरी के तहत बन के आता है। और फिर जब शेर मरता है तो उसको अगेन छोटे वाले जीवाणु खा के उसको नश्वर कर देते हैं, मिट्टी में मिला देते हैं। कहने का मेरा मतलब ये है कि कोई भी कामना जो है वो आपके अर्थ का त्याग करवाती है और अर्थ के त्याग के फलीभूत होने से पूर्ववत ही धर्म का त्याग हो जाता है। लिहाजा धर्म, अर्थ और काम ये तीनों एक दूसरे से परस्पर जुड़े हुए हैं और पुरुषार्थ चातुष्टय के तीन महत्वपूर्ण स्तंभ भी हैं ये। और जब आप इन तीनों को टैकल कर लेंगे, जब आप इन तीनों पे विजय प्राप्त कर लेंगे, तो फिर बात आती है मोक्ष की। और मोक्ष ही अंतिम अंग माना जाता है इन पुरुषार्थ चातुष्टय का। पुरुषार्थ का मतलब होता है एक ऐसा अर्थ, एक ऐसा प्रयोजन, एक ऐसा कार्य जिसके माध्यम से आपने जीवन की समस्त परीक्षाओं को उत्तीर्ण कर लिया और आप पुरुषार्थी कहे जा रहे हैं, प्रबल पुरुषार्थी। ये पुरुषार्थ में ऐसे बहुत कम लोग देखने को मिलते हैं। राजा बलि की कथा आप लोग सुने होंगे, आ, क्या कहते हैं, युधिष्ठिर की कहानी आपने सुनी होगी। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो प्रबल पुरुषार्थी रहे हैं। देखिए, वीर होना, योद्धा होना एक अलग बात है और पुरुषार्थी होना एक बहुत अलग बात है। आप पुरुषार्थी बन पाएंगे इस बात की बिल्कुल गारंटी है या नहीं है, इस बात पर निर्भर करता है कि आप अपने आप से कितने जुड़े हुए हैं। जब आप स्वयं को जानेंगे, जब आप धर्म के स्वरूप को जानेंगे, जब आप अर्थ के स्वरूप को जानेंगे, जब आप काम और मोक्ष के स्वरूप, काम के स्वरूप को जानेंगे, तब मोक्ष का स्वरूप आता है। और मोक्ष का अर्थ ही होता है मुक्ति प्राप्त करना, तमाम सांसारिक दुखों से, तमाम आवागमन या चक्रों के दुखों से मुक्त प्राप्त, मुक्ति प्राप्त करना ही मोक्ष है। क्या इसको मोक्ष को कहा जाता है? लिख लीजिए इसकी भी परिभाषा। मुच्यते सर्व दुख, लिखिए, मुच्यते सर्व दुख बंधनय यत्र समोक्षः, बंधनय यत्र समोक्षः।
यानी कि तमाम दुखों से और बंधनों से मुक्ति प्राप्त करना ही मोक्ष है। तमाम बंधनों से, दुखों से मुक्ति प्राप्त करना ही मोक्ष है। वेदांत दर्शन में, आगे लिखिए, वेदांत दर्शन में जीव के द्वारा ब्रह्म ज्ञान प्राप्त करना मोक्ष का मार्ग माना जाता है। इसी में आता है ये वाला कॉन्सेप्ट आपने सुना होगा ना, तत्वमसि अहम ब्रह्मास्मि सत्यम ज्ञानम अनंतम ब्रह्म जीवो ब्रह्म ब्रह्मैव नापरः। ये सिद्धांत तत्वमसि एताद्मिनिक ब्रह्म, ये सब आपने सुना होगा। शिवो हम सत्यो हम अहम ब्रह्मास्मि, यानी कि जीवात्मा जो है वो बेसिकली परमात्मा से मिलने के लिए जो उसकी जो व्याकुलता है वही मोक्ष का मार्ग प्रशस्त होता है वहीं से, और यही कंडीशन जब वो मिल जाती है तो वो कंडीशन मोक्ष कहलाती है। ठीक है, मोक्ष जब प्राप्त हो जाता है तो व्यक्ति का जीवन चक्र जो है वो शांत हो जाता है, शिथिल हो जाता है, फिर वो व्यक्ति बार बार विभिन्न प्रकार के जीवन में यात्रा नहीं करता है। और इसी मोक्ष को योग शास्त्रों ने समाधि कहा है। और आपको पता है कि समाधि के लिए अष्टांगिक मार्ग बहुत प्रचुरता मात्रा में प्रचुरता से बताए जाते हैं। फिर कर्म योग है, ध्यान योग है, ज्ञान योग है, मंत्र योग है, सॉरी, ये सारा का सारा जो योग है, ये सारा का सारा जो ये पाथवेज है जो योग का, ये पूरी तरीके से आपके उसी मोक्ष, उसी समाधि वाले मार्ग की तरफ आपको धीरे धीरे लेके चलता चलता चला जाता है। ठीक है, इसी बिंदु के साथ पुरुषार्थ चातुष्ट, जय हिंद जय भारत। ठीक है, अब बचा हुआ है आपके सामने सिलेबस नंबर यूनिट एक का चार पांच लोगों का जीवन परिचय, ठीक है, और तीन चार लोगों का या ज्ञान कर्म भक्ति योग, इसका बेसिक बेसिक प्रकार, तो ये सब आगे आने वाले यूनिट्स में है। लिहाजा यूनिट वन को हम कल ऑफिशियली फिनिश कर देंगे। कल जब हम लोग शुरू करेंगे आ, क्या कहते हैं अपनी मतलब हठ योग का कार्यक्रम शुरू करेंगे, कल सबसे पहले एक टेस्ट लिया जाएगा, मॉक टेस्ट, और मॉक टेस्ट के बाद मैं आपको जीवन परिचय सबके लिखवा दूंगा, जिन जिन लोगों का जीवन परिचय आपके सिलेबस में है, जिसमें पंडित श्री राम शर्मा आचार्य यानी मेरे गुरु जी, उसके बाद टी टी कृष्णमाचारी, शिवानंद सरस्वती और पट्टाभि जोइस वगैरह, इन जिनका जिनका भी है उन सब का कल हम लोग वो लिख लिया जाएगा। ठीक है, चलिए, thank you.
Sir आज का जो।